इधर रायपुर में पटेरिया के विवादित बयान पर सियासत गर्मा गई है। छत्तीसगढ़ में भी कहीं ना कहीं इस विवादित बयान के बाद सियासत देखने को मिल रही है। अजय चंद्राकर ने राजा पटेरिया को कुत्ता बताया है। वरिष्ठ बीजेपी नेता अजय चंद्राकर ने ट्वीट में लिखा कि राजा पटेरिया कुत्ते की तरह भौंक रहा है, आप मौन हैं। बता दें कि भूपेश क्या पटेरिया के खिलाफ छत्तीसगढ़ में कार्रवाई करेंगे, ये बात भी उन्होंने अपने ट्वीट में लिखी। साथ ही साथ लिखा कि भानु प्रतापपुर में सीएम को पीएम के सम्मान की चिंता थी, कहा गया प्रधानमंत्री के प्रति सम्मान है। तो देखिए, ट्वीट साझा किया है अजय चंद्राकर ने, वो वीडियो भी इसमें शेयर किया है और उनका कहना है कि जब प्रधानमंत्री के सम्मान की बात हो रही है तो छत्तीसगढ़ के सीएम मौन क्यों है।
राजा पटेरिया ने जो बात कही थी उसका उन्होंने स्पष्टीकरण दे दिया है। उन्होंने उनके बयान से कांग्रेस पार्टी ने भी अपने आप को अलग कर लिया है। वरिष्ठ नेता जो भारतीय जनता पार्टी के मुख्य प्रवक्ता हैं, यदि वे एक दूसरे दल के नेता के लिए जो कि पूर्व मंत्री हैं कुत्ता जैसे शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी को इसमें स्पष्टीकरण देना चाहिए कि वे अजय चंद्राकर के बयान से कितना सहमत हैं। वैसे अजय चंद्राकर अपनी अभद्र अशिष्ट भाषा के कारण छत्तीसगढ़ की जनता में एक अशिष्ट नेता के रूप में पहचान बना चुके हैं, तो कांग्रेस पार्टी ऐसे अभद्र और अशिष्ट नेता के बयानों को बहुत ज्यादा गंभीरता से नहीं लेती है।
चलिए, इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव लाइव जुड़ गए, उनका रुख कर लेते हैं। गौरव, जिस तरह से हमने देखा कि पटेरिया के इस विवादित बयान के बाद लगातार सियासत गरमा रही थी, देश भर में इस बयान की चर्चा भी हो रही है और अब छत्तीसगढ़ की बात की जाए तो यहां पर तो एक अलग ही वॉर छिड़ गया है। पटेरिया पर बातचीत हो रही थी, लेकिन चंद्राकर के बयान के बाद फिर से कांग्रेस वर्सेस बीजेपी यहां नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल, देखिए छत्तीसगढ़ में मानो माननीयों के जबान पर अब लगाम नहीं है। ये कोई ऐसा पहला मौका नहीं होगा कि जब कोई जिम्मेदार नागरिक जो है, व्यक्ति जो है, वो इस तरीके का बयान दे रहा होगा। अजय चंद्राकर जो कि काफी पुराने मंत्री हैं और उनके द्वारा यदि इस तरीके मंत्री और पूर्व मंत्री रह चुके हैं और उनके द्वारा यदि इस तरीके का बयान आता है तो कहीं ना कहीं ये सवाल खड़ा होता है कि क्या ये जिम्मेदार नागरिक है जो पूरे देश प्रदेश के लिए जिम्मेदारी निभाते हैं और एक राजनीतिक नेता के रूप में आगे आते हैं। यदि हम बात करें अजय चंद्राकर के ट्वीट की तो मैं आपको ट्वीट ही बताता हूं पढ़कर, जिसमें उन्होंने क्या कहा है। अजय चंद्राकर ने कहा है कि भानु प्रतापपुर उपचुनाव में आपने माननीय प्रधानमंत्री के सम्मान की बड़ी चिंता थी। प्रधान एक कांग्रेसी राजा पटरिया को कोट अनकोट किया गया और लिखा है कि कुत्ते की तरह भौंक रहा है, आप मौन हैं। तो ये एक बयान जो है वो काफी चौंकाने वाला है। इसके पूर्व भी अजय चंद्राकर ने कुछ इस तरीके के बयान दिए थे और वो हमेशा अपने बयानों के लिए ही जो है वो छाए रहते हैं, अलग-अलग तरीके का बयान रहता है। अब शब्दों का भी उपयोग कई बार अजय चंद्राकर कर देते हैं, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा बयान है। राजनीति उठापटक ये जो बयान दिया था राजा पटेरिया ने, वो मध्य प्रदेश में दिया था, लेकिन उसके जो पहुंच है वो छत्तीसगढ़ में भी आ गई है। और एक ट्वीट के माध्यम से अजय चंद्राकर के इस बयान पर कांग्रेस ने भी कहा है कि हम उसे इस बयान को गंभीरता से नहीं लेते, क्योंकि वो लगातार इस तरीके के बयान देते रहते हैं। हालांकि बीजेपी से सवाल किया है कि इस तरीके के आपत्तिजनक बयान पर बीजेपी क्या कदम उठाएगी। तो अब देखने वाली बात यह होगी कि ये जो बयानबाजी शुरू हुई है, मध्य प्रदेश में अपनी अलग राजनीति चल रही है, पटेरिया के बयान पर उनकी गिरफ्तारी भी हो गई, लेकिन छत्तीसगढ़ में इस ट्वीट के बाद एक अलग सी राजनीति जो है वो शुरू हो गई है। जी।
बिल्कुल सही कहा गौरव आपने। अब देखना होगा कि आगे क्या कुछ इस पूरे मामले में देखने को मिलता है, क्योंकि एक अलग ही जंग छत्तीसगढ़ में छिड़ गई और जैसा आपने जिक्र किया कि अजय चंद्राकर ने अपने ट्वीट में कई तरह के बातें लिखी हैं जिससे कांग्रेस को घोर आपत्ति हो गई है। देखना होगा कि क्या मुख्यमंत्री भी इस पर कोई ना कोई स्पष्टीकरण देते हैं या कोई जवाब मुख्यमंत्री की ओर से आगे आता है।